फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आज मैं आप सभी को ये स्वेटर डिज़ाइन बताने वाली हूँ जो बहुत ही आसान है इसे बनाना। मैंने सैंपल के तौर पे थोड़ा सा बना के रख लिया है और मैं आपको स्टार्टिंग से बताऊंगी कि कैसे बनेगा ये डिज़ाइन। आप इसे कैप में बना सकती हैं, मफलर में बना सकती हैं और सॉक्स वगैरह में भी बना सकती हैं, स्वेटर डिज़ाइन बना सकती हैं। इस डिज़ाइन का बहुत आसान है इसे बनाना। ये मैंने तीन और दो पाँच फंदों का डिज़ाइन लिया है, पाँच पाँच फंदों करके ये बनेगा डिज़ाइन। तो चलिए बताते हैं आपको इस डिज़ाइन कैसे बनेगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ फंदे निकाल लिए हैं और मैं स्टार्टिंग से ही आपको बताऊंगी कि क्या करना है। तो पहले फंदे को हम स्किप करेंगे और दो फंदों को उल्टा बीनेंगे, एक और दो, दो फंदे उल्टे बीन लिए। अब बॉर्डर बनाने के बाद आप इस डिज़ाइन को अप्लाई करें, फिर ऊन पीछे लेके जाएंगे और तीन फंदे यहाँ पे सीधे बीनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, ऊन अपनी ओर, यहाँ पे दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, ऊन अपनी ओर, दो फंदे उल्टे, एक, दो, और ये एक्स्ट्रा है। हम स्टार्टिंग और लास्ट में एक्स्ट्रा फंदे रखते हैं ताकि आप सिलाई करने में इसे यूज कर सकें। तो इसी तरीके से फर्स्ट रो आपको कंप्लीट करना है, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। ये पूरी रो आपको इसी तरीके से बीन लेना है और रॉन्ग साइड से जो हमने राइट साइड में उल्टे बीने हैं उसे हमें सीधे बीनने हैं। तो दो फंदे सीधे, ऊन अपनी ओर करेंगे, तीन फंदे सीधे उल्टे, एक, दो, तीन, ऊन पीछे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, उनको पीछे लेके जाएंगे, एक, दो फंदे उल्टे बीनेंगे। उसके बाद ये एक्स्ट्रा है, इसे जिसे हमने स्किप किया था उसे भी बीन लेंगे। उसके बाद हम आ जाते हैं थर्ड रो में। ये सेकंड रो कंप्लीट हो चुका है बन के। थर्ड रो में ये दो फंदे उल्टे, इसे हम कंटिन्यू ही रखेंगे। दो फंदे हमेशा इधर से उल्टे और राइट साइड से सीधे बनाते जाएंगे। ऊन को पीछे करेंगे और ये तीन फंदे को हम एक साथ ही सिलाई में लेंगे। इस तरीके से देखिए, तीन फंदे एक साथ लेंगे और इसे हम बीनेंगे। एक हो गया, ज्ञान ओवर करेंगे इस तरीके से और फिर उसी में तीन फंदे जो है उसे हमने अभी छोड़ा नहीं है, उसमें ही एक फंदे और निकालेंगे।
देखिए कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे तीन फंदे वापस से आ गए हमारे पास, एक, दो और तीन। ये हमारा बन जाने के बाद फिर हम ये तीन फंदे को छोड़ देंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद फिर ऊन अपनी ओर लेकर के आएंगे और एक, दो फंदे उल्टे बीनेंगे, ऊन पीछे लेकर के जाएंगे। वापस से हम ये तीन फंदे जो है इसको हम इस तरीके से बीन लेंगे। देखिए ऊन को ज्ञान ओवर करेंगे एक इस तरीके से और वापस से उसी फंदे में हमको यहाँ पे बनाना है। तो ये तीन फंदे वापस से आ गए, फिर इसे हम छोड़ देंगे, फिर ऊन को अपनी ओर लेकर के आएंगे और फिर यहाँ पे तीन फंदे उल्टे बीनेंगे। आ जाएंगे रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड हमें सेम प्रोसेस से बीनना है। दो फंदे जो हैं उल्टे बीनने हैं तो इसे हमने सीधे बीना है रॉन्ग साइड से, और फिर ये तीन फंदे जो हैं इसे हमने उल्टा बीनना है। एक, दो, तीन, कुछ इस तरीके से नजर आएगा। फिर उनको पीछे करेंगे और ये दो फंदे सीधे बीनेंगे, उनको अपनी ओर, तीन फंदे जो हैं यहाँ पे उल्टे बीन लेंगे। देखिए एक, दो, तीन, वापस से एक, दो और ये एक्स्ट्रा। तो ये हो गया, कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है। अब हमें क्या करना है, एक एक सिलाई जो है हमने यहाँ पे सिंपल ही बीन लिया था, तो हमें यहाँ पे भी एक सिलाई जो है सिंपल ही बीन करके कंप्लीट करना है। तो देखिए दो फंदे उल्टे, उनको पीछे लेके जाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और एक ये तीन। ये राइट साइड में हम आ गए हैं। वापस से दो फंदे उल्टे, उन पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, उनको अपनी ओर लेके आएंगे, दो फंदे उल्टे। सेम हमें रॉन्ग साइड से भी कंप्लीट करना है बीन के, दो फंदे सीधे, एक, दो, उनको अपनी ओर, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, उन पीछे, दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, वापस से यहाँ पे तीन फंदे सीधे। कुछ इस तरीके से बनेगा रॉन्ग साइड से, और राइट साइड से कुछ इस तरीके से नजर आएगा। देखिए अब जो है हमें वापस से जो हमने यहाँ पे किए थे तीन फंदों का, हमें वापस से हमें सेम रिपीट करना है। तो ये देखिए दो फंदे पहले हमें उल्टे बीन लेने हैं, उनको पीछे करेंगे और ये तीन फंदों को हम इस तरीके से लेंगे और देखिए एक फंदा बना लिए, ज्ञान ओवर करेंगे, वापस से इसमें इस तरीके से बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। उनको अपनी ओर लेके आएंगे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे जो है इस तरीके से देखिए निकालेंगे, एक फंदा ज्ञान ओवर, फिर से इस तीन फंदों में एक साथ ही हमें इस तरीके से फंदे निकालने हैं। तो वापस हमारे पास तीन फंदे हो गए कुछ इस तरीके से। फिर उनको अपनी ओर ला करके बीन लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपको ये रिपीट करते जाएंगी तो बहुत ही खूबसूरत से ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएंगी। बस इसी तरीके से आपको रिपीट करना है, तीन फंदों को एक साथ घटाना है और फिर उसी समय पे तीन फंदे और निकाल लेने हैं और फिर एक लाइन सीधा बीन करके इसे कंप्लीट कर लेंगी। तो ये फिर डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन और ये वीडियो पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लें और सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video. Thank you.